स्वागत है आपको अपने YouTube channel information for you में। दोस्तों, नियमावली का प्रारूप लगभग अंतिम चरण में है। आपके शिक्षा मंत्री और आपके दोनों संघ के पदाधिकारी उसको अंतिम रूप देने के लिए हमेशा प्रयासरत हैं। रांची में कैंप करते हैं, शिक्षा मंत्री से मिलते हैं, अन्य अधिकारियों से मिलते हैं और उम्मीद है कि बहुत जल्द से जल्द ये शिक्षा मंत्री के द्वारा पारा शिक्षक संघ के प्रतिनिधियों को प्रारूप दिया भी जाएगा और पास भी किया जाएगा। अब दोस्तों क्या होगा कि पास करने के बाद एक ये जो आकलन की परीक्षा है उसको लेकर हमारे बहुत से मित्र परेशान हैं। तो दोस्तों परेशान होने की आपको बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। किस प्रकार से पास करेंगे, आप कैसे पास करेंगे, ये सारी जानकारी मैं आपको अभी इस वीडियो में दूंगा और कैसे पास करेंगे, उसकी तैयारी कैसे करनी चाहिए, इन सारी समस्याओं का समाधान आपके एक छोटे से वीडियो में आपको उपलब्ध कराया जाएगा। दोस्तों समस्या ये है कि बहुत सारे साथी ऐसे हैं जो हमेशा चिंतित रहते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको चिंतित रहने की आवश्यकता नहीं साथियों। ये अगर आप चिंतित रहेंगे तो चिंता से आपकी समस्या समाधान होने वाला नहीं है। चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। हालांकि चिंता तो बन ही जाती है दोस्तों, क्योंकि पारा शिक्षक आर्थिक स्थिति से तंग हैं, पारिवारिक बोझ समस्या बनी हुई है, कम पैसे में अधिक समस्याएं सामने आ गई है, तो चिंता तो स्वाभाविक है। लेकिन आकलन परीक्षा को लेकर आपको बिल्कुल भी चिंतित रहने की आवश्यकता नहीं है। मैं आपको इस वीडियो में ऐसे ट्रिक बताऊंगा, ऐसी बातें बताऊंगा जिससे उम्मीद है कि आप श्योर सफल होंगे दोस्तों। तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ चिंतन करना है और चेहरे पे मुस्कान लाना है। आपको चिंतन करना है कि कैसे पास करें, और पास करने के लिए दोस्तों अच्छा मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है। मार्गदर्शन अगर ना मिले, मार्गदर्शन के अभाव में बहुत सारे साथी पिछड़ जाते हैं, समस्या बनी रहती है। आपका ये चैनल इंफॉर्मेशन फॉर यू आपको अभी से लेकर परीक्षा देने तक आपकी सभी समस्याओं का समाधान कराएगा। साथ में दोस्तों आपको इस चैनल पे बिल्कुल फ्री में, निःशुल्क में आपको आकलन से संबंधित तैयारियां भी कराई जाएगी। इसलिए दोस्तों आप बिल्कुल चिंता ना रहें, चिंतित न रहें, चिंता ना करें। ये देखिए, ये समस्या तो सबके साथ है, पारे समस्या सबके साथ है दोस्तों। पैसे की आर्थिक तंगी बिल्कुल है, हर हाल में है, पर परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे साथी सोचते हैं कि मैं रांची जाकर कैसे तैयारी करूं, हजारीबाग, धनबाद, बोकारो कैसे तैयारी करूं, क्योंकि पारिवारिक समस्या है, साथ में ये सबसे बड़ा समस्या है दोस्तों। कहीं भी तैयारी करेंगे आपकी समस्या आएगी ही आएगी। तो आपको इस चैनल में बिल्कुल निःशुल्क मार्गदर्शन किया जाएगा। आपको यथासंभव सफलता तक पहुंचाने के लिए इस चैनल में फ्री आपको गाइडलाइन किया जाएगा दोस्तों, आपको स्टडी मटेरियल भी दिए जाएंगे। तो आप क्या करें दोस्तों, अभी आप इस चैनल को अगर नए हैं आप इस चैनल पे, तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, आपको समय पर आपको सभी जानकारियाँ मिलती रहेगी और स्टडी मटेरियल भी आपको तुरंत मिलेंगे। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि, कि कैसे तैयारी करना है दोस्तों। तो तैयारी करने के लिए आकलन का एग्ज़ाम जब आएगा, तैयारी करने के लिए आपको देखिए कुछ पॉइंट्स यहाँ पर तैयार किए गए हैं। अगर आप दोस्तों ये पॉइंट को फॉलो करेंगे तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता दोस्तों। सिर्फ छोटा सा वीडियो आपको सफल बनाएगा। तो दोस्तों आप सब्सक्राइब कर लें और मैं आपको आगे ले चलता हूँ तैयारी कैसे करेंगे इस प्रकार से। दोस्तों यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं, आप इसको देखें। ये दोस्तों यहाँ पे क्या है कि सफलता के हंड्रेड परसेंट गारंटी के लिए, हंड्रेड परसेंट गारंटी के लिए ये बहुत सारे पॉइंट्स दिए गए हैं। बहुत सारे भी नहीं, मात्र पाँच सात पॉइंट्स हैं दोस्तों। अगर आप इसका फॉलो कर लेंगे तो आपको जो है से श्योर गारंटी मिलेगी दोस्तों। तो आपको देखिए करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए आगे बढ़ें। दोस्तों पारिवारिक समस्या तो है, ये हम जानते हैं, सबको जानते हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों आपको दो घंटे का समय निकालना ही होगा दोस्तों। प्रतिदिन दो घंटे का समय आप निकाल लेते हैं तो आप जो है से निश्चित तौर पर सफल हो जाएंगे। ये, ये कन्फर्म है कि मैं जानता हूँ कि शिक्षक साथी परेशान हैं, वो पढ़ नहीं पाते हैं, बहुत सारे समस्याएं हैं तो, लेकिन फिर भी दोस्तों आपको यहाँ पर दो घंटे का समय निकालना ही पड़ेगा। अगर आप दो घंटे प्रतिदिन देते हैं और मन से देते हैं दोस्तों, मन से अगर दो घंटे का समय आप निकालते हैं तो आपकी समस्या ज़रूर दूर होगी। पढ़ना तो पड़ेगा दोस्तों, पढ़ाई अगर नहीं होगी समस्या बनी रहेगी। तो इसमें आप क्या करें कि सुबह का समय का चयन करें। सुबह चार बजे उठकर आप एक घंटा समय निकाल लें और एक घंटा और कभी समय निकाल लें दोस्तों, श्योर जो है से आपकी सफलता मिलेगी। उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या है दोस्तों कि ये है सिलेबस के अनुरूप अध्ययन करना। अभी क्या होता है कि हम लोग से बहुत सारे साथी सिलेबस समझ ही नहीं पाते हैं कि आखिर होता क्या है ये। ये बहुत बड़ा समस्या है। कोई भी बुक को हम लोग उठाते हैं, उसको कहीं कहीं से उठाकर पढ़ना शुरू कर देते हैं, जो बिल्कुल निरर्थक चला जाता है। हालांकि दोस्तों पढ़ाई निरर्थक नहीं होता, लेकिन फिर भी अभी हमको aaklan ki taiyari करना है। आकलन का स्वरूप कैसा होगा, उसका सिलेबस कैसा होगा, उसके अनुरूप अगर हम तैयारी करते हैं तो आपको बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। आपको जो प्रश्न पत्र दिए जाएंगे, जो क्वेश्चन होगा वो श्योर जो है से मैच करेगा अगर आप सिलेबस के अनुरूप चलेंगे। तो दोस्तों जैसे ही नियमावली बनकर पास होगी उसके बाद सिलेबस जारी होगा। जैसे ही सिलेबस जारी होगा उसके बाद आपको इसी चैनल पे बिल्कुल फ्री में कंटेंट दिए जाएंगे। सिर्फ आपको करना क्या है कि आपको जो है से उसका अध्ययन करना है समय निकाल कर, और चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करके रखेंगे तो नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंचेगा। सब्सक्राइब करके ये बेल आइकन को प्रेस करें, तुरंत आपको मिलेगा। जैसे ही सिलेबस जारी होगा आपको सिलेबस के अनुसार कंटेंट बनाकर अवेलेबल करवाया जाएगा दोस्तों। और सिलेबस के अनुसार आप अध्ययन करें, ये मेरा गारंटी है, दावा है कि आप हर हाल में सफल होंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी। सिर्फ सिलेबस के अनुसार चलें, यहाँ से उठाकर पढ़ लें, वहाँ से उठाकर पढ़ लें, वो ऐसा नहीं, सिलेबस के अनुसार चैप्टर बाय चैप्टर आप चलें, सफलता हर हाल में आप तक पहुँचेगी। उसके बाद क्या है दोस्तों, ये देखिए ग्रुप स्टडी करें, ये बहुत बड़ा काम करता है दोस्तों। ये ग्रुप स्टडी का जो बात है, यहाँ पे देखिए ये ग्रुप स्टडी जो हमने दिखाया है, ये बहुत बड़ा समझिए कि हम लोगों के लिए एक रामबाण का काम करता है। इसमें क्या है दोस्तों कि जब ग्रुप स्टडी करते हैं, ग्रुप स्टडी में होता क्या है कि इसमें इस प्रकार के कुछ कमज़ोर स्टूडेंट भी होते हैं, कुछ तेज़ भी होते हैं, कुछ मे मीडियम भी होते हैं। तो इसमें क्या होता है कि एक दूसरे में कंपटीशन हो जाता है। थोड़ा सा ऐसे मन में फील होता है कि हम भी अगर याद कर लें तो शायद हम आगे बढ़ जाएं। तो ग्रुप स्टडी बहुत ज़रूरी है और ग्रुप स्टडी के माध्यम से अध्ययन करें। दूसरी बात है कि आप ग्रुप स्टडी बनाएं कहाँ, तो ग्रुप स्टडी बनाने बहुत ज़्यादा भी नहीं, दस बीस का संख्या में भी अच्छा नहीं होता है। आप अपने विद्यालय के दो चार शिक्षक हैं वो ग्रुपिंग करके पढ़ें, अगल बगल के दो शिक्षक हैं वो पढ़ें साथ में मिल करके, मुश्किल से दस का ग्रुप हो, उससे अधिक भी बेकार हो जाएगा दोस्तों। तो ग्रुपिंग ज़रूर करें। और आपको मैं बताऊं कि आपका ग्रुप कैसा होना चाहिए दोस्तों। आपका ग्रुप ऐसा होना चाहिए जिसमें आपसे तेज़ तर्रार शिक्षक साथी हों, जो आकलन देने के लिए तैयार हों, जिन्हें आकलन देना हो। आपसे अगर तेज़ होंगे तो ही आप साथ में खिंचा पाएंगे दोस्तों। हालांकि हमारे सभी शिक्षक साथी तेज़ हैं, मैं किसी को कुछ नहीं कह रहा, लेकिन फिर भी हमेशा प्रयत्न करना चाहिए कि मैं अपने से अधिक क्षमता वाले के साथ में रहूं ताकि हमको मार्गदर्शन मिलते रहे। हालांकि बहुत सारे साथी ऐसे हैं जो थोड़ा सा तेज़ हैं, वो अपने निम्न नीचे वाले को थोड़ा सा देखना नहीं चाहते, उनसे अलग कट करके रहते हैं। लेकिन हालांकि वो ऐसा करना नहीं है। इसमें जो है आकलन है दोस्तों, एक दूसरे का हाथ खींच करके आगे बढ़ना है साथियों।
तो ग्रुप स्टडी अवश्य करें। ग्रुप स्टडी में बहुत सारा लाभ है दोस्तों, और आप सफलता के शिखर पर पहुंचेंगे। उसके बाद अगला जो पॉइंट है आपके पास वो क्या है उसको अभी मैं बताता हूँ। ये है अपने सिलेबस के अनुरूप बच्चों को पढ़ाएं। देखिए दोस्तों, इसको देखिए, अभी यहाँ पर ये पॉइंट और ये पॉइंट आपको लगेगा कि दोनों एक है, लेकिन इसमें बहुत आसमान ज़मीन का फ़र्क है। इसको समझिए। इसमें हमने कहा था यहाँ पर कि सिलेबस के अनुरूप आप अध्ययन करें, और यहाँ पे कहा जा रहा है अपने सिलेबस के अनुसार, अर्थात जो शिक्षा विभाग आपको सिलेबस देगा उसके अनुरूप अपने बच्चों को पढ़ाएं। अपने बच्चों को अर्थात स्कूल में जो क्लास लेते हैं उनको पढ़ाएं। बच्चे भी पढ़ेंगे, साथ में आपका रिवीजन भी होगा, और जब रिवीजन होते चला जाएगा दोस्तों तो आपको कोई नहीं रोक पाएगा सफलता से, ये मेरा गारंटी है। आप जो है से सफल होंगे हर हाल में दोस्तों। तो बच्चों का मात्र कितना दिन बच्चों का सिलेबस छोड़कर, हालांकि किसी को बताना नहीं है बात को, मैं बच्चे का सिलेबस नहीं पढ़ा रहा हूँ स्कूल में, लेकिन आप स्व अपने से ये प्रयास करें, क्योंकि स्कूल में तो बच्चों का सिलेबस ही पढ़ाना है, लेकिन फिर आप जो है से उसको उनको भी देखें, साथ में अपना भी तैयारी करें। हम यहाँ पर आकलन की बात कर रहे हैं, इसलिए जो है आपकी तैयारी का सिर्फ बात कर रहे हैं। तो बच्चे को भी लाभ हो और आपको भी लाभ हो। आपको परीक्षा पास करना है तो करना है किसी भी हाल में। तो घर पे सुबह में पढ़ें, वही चीज़ को रिवीजन स्कूल में बच्चों के साथ करें, शाम में कर लें एक घंटा, आपको कोई नहीं रोक पाएगा दोस्तों। ये सफलता जो है कोई नहीं रोक पाएगा, ये मेरा दावा है। दूसरा बात है दोस्तों, उसके बाद है कि यहाँ देखिए, ये है अगला पॉइंट जो आपका है वो है मानसिक तनाव से दूर रहने का प्रयास करें। हालांकि ये समस्या कहना आसान है और करना आसान है, ये मैं जानता हूँ, लेकिन फिर भी दोस्तों आपको तीन से चार महीना प्रयास करना है कि मानसिक तनाव से दूर रहें। किसी भी प्रकार की समस्या हो, जब बहुत जटिल समस्या अगर आपके घर में हो, आपके परिवार में हो, तो ही आप इन्वॉल्व हों, अर्थात छोटी मोटी समस्याओं को आप इग्नोर करें। हो सकता है क्योंकि वो समस्या आते जाते रहते हैं। कभी कभी साथी क्या होते हैं कि छोटी मोटी समस्या उलझन को लेकर इतना तनाव में आ जाते हैं, इतना तनाव में आ जाते हैं कि कहना मुश्किल है, एकदम मतलब समझिए कि हालात गंभीर हो जाती है। अब यहाँ प्रॉब्लम क्या होगा आपको कि आपने जो दो तीन महीना जो आपने तैयारी किया वो तो चौपट होगा ही होगा ही, अभी का जो चौपट हो रहा है वो भी चला जाएगा, आप बिल्कुल फिर से जीरो हो जाएंगे, शून्य हो जाएंगे। तो आपको शून्य नहीं करना है दोस्तों, आपको हमेशा तरोताज़ा रखना है, एनी टाइम हमेशा अपने मन को प्रसन्न रखना है, बिल्कुल नहीं, एकदम आपको परीक्षा पास करना है, इस आकलन को पास करना है तो करना है। अगला जो पॉइंट है दोस्तों वो क्या है, परीक्षा के, ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे परीक्षा के समय प्रश्नों को समझें, परीक्षा के समय प्रश्नों को समझें। बहुत सारे मित्र ऐसे होते हैं, बहुत सारे मित्र ऐसे होते हैं जो दो नंबर, चार नंबर, तीन नंबर के लिए पीछे हो जाते हैं। ये समस्या बहुत जटिल है दोस्तों। अधिकांश स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो लगभग लगभग वहाँ तक पहुँच जाते हैं। तो यहाँ क्या होता है कि हमको देखना सबसे पहले, जहाँ तक उम्मीद है कि आकलन में निगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं रहेगा, तो निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा तो आपको देखना क्या है, करना क्या है कि यहाँ पे प्रश्न को समझेंगे। बहुत सारे प्रश्न ऐसे होते हैं जिनमें आंसर तुरंत सामने हमको झलक जाता है, माइंड में सेट होता है, हम उसका उत्तर दे देते हैं। कभी-कभी मानसिक तार्किक क्षमता वाले जो प्रश्न होते हैं दोस्तों, वो उलझाकर हमें रख देते हैं। तो उस प्रश्नों को हमको करना क्या है कि वो उन प्रश्न के चार ऑप्शन जो होते हैं उसमें आप देखेंगे तो दो बिल्कुल अलग हो जाएगा, बिल्कुल छंट जाता है, और दो आंसर जो होते हैं वो थोड़ा सा उन दोनों में टकराव होता है। तो आप क्या करें, वहाँ पर जब क्लियर नहीं हो पा रहा है तो सबसे पहले दो जो अलग हो रहा है बिल्कुल गलत है, उसको आप एकदम इग्नोर कर दें। अब क्या होगा कि जो मात्र दो बचा, पहले चार में हम एक टिक कर देते थे आंख मूंद कर, वैसा नहीं करना है। दो को बिल्कुल अलग करें और दो जो बचता है उस दो में एक टिक करें। श्योर उम्मीद है कि आपको आपका आंसर जो है बिल्कुल सही होगा दोस्तों। तो इस प्रकार से अगर आप मैनेजमेंट करते हुए चलेंगे ना तो आपको परेशानी नहीं होगी। आगे क्या है दोस्तों, ये है सहयोग। यहाँ देखिए ये अगला पॉइंट जो है ये सहयोग है। सहयोग मतलब क्या सहयोग, अब किसको हम सहयोग करें? तो दोस्तों यहाँ पे ये देखिए, इस बात को समझिए कि हम सभी एक परिवार से जुड़े हुए हैं, पैंसठ हज़ार पारा परिवार हैं हम। अब यहाँ हम इस एक दूसरे को सहयोग करना होगा। अब क्यों करें सहयोग, इसको समझें। इसलिए सहयोग करें कि आप जो है एक क्लासरूम में सिर्फ पारा शिक्षक ही बैठेंगे, आप एक दूसरे की मदद करें, करना भी होगा दोस्तों, एक दूसरे के लिए करें, सहयोग हमेशा करना चाहिए। और दूसरा बात है, इसमें आकलन में सहयोग इसलिए करना होगा कि आप अगर सरकार द्वारा निर्धारित अंक से बहुत ज़्यादा भी ले आते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपको पच्चीस हज़ार रुपया, बीस हज़ार रुपया, दो हज़ार रुपया अधिक दे दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर आप पासिंग मार्क्स भी लाते हैं तो भी आप पास हैं, बहुत ज़्यादा भी ले आते हैं तो भी आप पास हैं। आपको वही कहा जाएगा कि आपने आकलन पास किया है। अगर आप निन्यानवे नंबर भी लाते हैं तो आप पास हैं, अगर आप छियालीस नंबर भी लाते हैं, इकतालीस नंबर भी लाते हैं तो भी आप सिर्फ पास हैं, कहीं यहाँ पे मेरिट बनने वाला नहीं है। इसलिए साथियों दूसरों का सहयोग अवश्य करें ताकि आपके मित्र जो पिछड़ रहे हैं उन्हें बिल्कुल पीछे न होने दें दोस्तों। दूसरी बात क्या है, अगला पॉइंट को मैं आपको दिखाता हूँ, वो क्या है, टाइम मैनेजमेंट।
ये तो सबसे बड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। आप बल्कि क्या करें कि आप परीक्षा हॉल में जब जाएं तो आप अपने हाथ में घड़ी अवश्य लगा कर जाएं। बहुत सारे साथी ऐसे होते हैं कि टाइम न रहने के कारण मात्र 10-20 क्वेश्चन में ही सिमट कर रह जाते हैं। लास्ट में आपका क्वेश्चन ये ओ एम आर सीट वापस हो जाता है, सारा प्रश्न छूट जाता है दोस्तों, सिर्फ टाइम मैनेजमेंट के कारण। तो आपको टाइम टू टाइम घर से आपको ये समझ कर चलना है कि 100 क्वेश्चन में 2 घंटे का समय है या 3 घंटे का समय है, तो हमको कितना समय एक क्वेश्चन पे देना है। मतलब कहने का अर्थ है कि आपको 100 में 100 क्वेश्चन हल करके आना ही आना है दोस्तों। अगर आप आएंगे तो आपको कोई नहीं रोक पाएगा, 100% जो है से आप पास होंगे। इस प्रकार से अगर आप तैयारी करते हैं तो आपको परीक्षा को पास करने से कोई नहीं रोक पाएगा। ये सफलता की गारंटी जो है वो 100% गारंटी मैं देता हूँ दोस्तों। और दूसरी बात है कि मैं हमेशा इस चैनल पे आपको तैयारी करवाऊंगा, प्रयास करूंगा कि अच्छे से अच्छे कंटेंट आप तक अवेलेबल हो और वो भी सिलेबस के अनुरूप, ताकि आपका समय बर्बाद ना हो। चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब कर लें। दूसरी एक और इम्पोर्टेंट बात मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारे साथी के माइंड में ये सेट हो गया है, ऐसी बातें सेट हो गई है कि हमारे पास क्या है कि 3 चांस है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपके पास 3 चांस नहीं है। आप माइंड में ये 3 चांस वाला मेकअप जो है उसको एकदम बिल्कुल निकाल दें। आपके पास 3 चांस नहीं, मात्र सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ आपके पास एक चांस है दोस्तों। आप ये माइंड में अगर सेट कर लेंगे जिस दिन कि सिर्फ हमको एक अटेम्प्ट में ही आकलन को निकाल लेना है, तो आपको कोई नहीं रोक पाएगा। ये 3 चांस वाला जो समस्या है उसको अपने मन में घर कर नहीं करने दें। परीक्षा का पैटर्न दिनों दिन कड़ा होते चला जाएगा। पहले बार में कुछ होगा, दूसरे में कुछ होगा, तीसरे में कुछ होगा, क्योंकि प्रतिदिन डिमांड बहुत हो रहा है। इसलिए आपके पास सिर्फ और सिर्फ।